हेलो बच्चों, I am Kalpana. स्वागत करते हैं आपकी मैथ्स की शानदार ट्रिक और क्वेश्चंस के साथ। इसमें क्वेश्चंस भी होंगे और ट्रिक भी होगी। ट्रिक के साथ साथ आप क्वेश्चंस भी करना सीखेंगे, वो भी सिर्फ एक मिनट में। इससे आपका क्वेश्चंस भी चमक जाएगा। आइए देखते हैं क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन है, what be add in this number so that it becomes a perfect square. हमें ये नंबर दे रखा है, इसमें हम क्या ऐड करें जिससे कि एक परफेक्ट स्क्वायर बनेगा। अगर हम इसका एक कन्वेंशनल मेथड देखते हैं तो पहले हम इन दोनों टर्म्स का मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाई करने के बाद फिर हम उसमें ऐड करके देखेंगे कि ये ऐड करने के बाद क्या एक परफेक्ट स्क्वायर बन सकता है। It means it is a very a long method. ये बहुत ज़्यादा लंबा मेथड होगा, काफ़ी टाइम गेनिंग भी मेथड होगा। जैसे कि हम लोग जानते हैं nine is a perfect square of three, sixteen is a perfect square of four. तो ये क्या है, परफेक्ट स्क्वायर है। इस तरीके से हम चेक करेंगे कि परफेक्ट स्क्वायर कैसे बन सकता है। तो एक ट्रिक के साथ हम लोग देख सकते हैं। सबसे पहले हम इसका एक डिफरेंस लेंगे, इन दोनों टर्म्स का डिफरेंस लेंगे। इट मीन्स इसका जो डिफरेंस आएगा वो कितना आएगा, वो आएगा फोर। क्योंकि ये जो टर्म है ये दे रखी है five six seven four is multiply by five six seven eight. जब हम इनका डिफरेंस निकालेंगे, इट मीन्स अंतर निकालेंगे, तो अंतर आएगा हमारे पास चार। अब हम सबसे पहले इस चार को आधा करेंगे। जब हम चार को आधा करेंगे इट मीन्स टू से डिवाइड करेंगे तो कितने टाइम्स जाएगा, टू टाइम्स। अब इसका आंसर आ गया टू। अब हम इस टू का स्क्वायर करेंगे यानी कि वर्क करेंगे। वर्क करने के बाद आ गया फोर। इसका मतलब क्या है कि इस नंबर में हम अगर चार ऐड कर दें तो ये एक परफेक्ट स्क्वायर ऐड बन जाएगा। इसका आंसर सिंपली आ गया। ऐसे क्वेश्चंस को हम बहुत ही जल्दी एक मिनट में चमका सकते हैं। आइए देखते हैं दूसरे क्वेश्चन को। Seven six five six is multiply by seven six six two. ये हमें कोई टर्म दे रखा है, इसमें भी सेम क्वेश्चन पूछा है कि हम इस पूरे मल्टीप्लाई में क्या ऐड करें जिससे कि परफेक्ट स्क्वायर बनेगा। सिंपल सा है, ट्रिक के साथ हम इसको करते हैं क्योंकि कन्वेंशनल जाएंगे तो काफ़ी लंबा पड़ेगा। अब हम सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन दोनों का अंतर लेंगे। अब इसका अंतर हमारे पास कितना आएगा, आप इसका अंतर आएगा हमारे पास सिक्स। जब हम इन दोनों को माइनस करेंगे तो हमारे पास डिफरेंस सिक्स आ गया। अब हमने पहले भी डिस्कस किया है कि हम इस सिक्स को हाफ आधा कर देंगे यानी कि टू से डिवाइड करेंगे, क्या आएगा, थ्री आएगा। अब मैंने बताया नेक्स्ट स्टेप क्या है कि इस थ्री का हम स्क्वायर कर देंगे। थ्री का स्क्वायर होता है नाइन। इट मीन्स यही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा। इसका मतलब क्या है कि हम इस टर्म में सिर्फ नाइन को ऐड करेंगे जिससे कि ये एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास eight four nine two is multiply by eight five double zero. It means हमें इस टर्म में ये बताना है कि हम इसमें क्या ऐसा टर्म जोड़ें जिससे कि ये एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। तो अब हम इसमें क्या करेंगे, सिंपल सा है, बहुत चमकदार ट्रिक है ये। हम इसमें क्या करेंगे, डिफरेंस देखेंगे, मोस्टली वही सेम फंडा। अब हम डिफरेंस देखेंगे, डिफरेंस हमारे पास आएगा एट। अब जैसे ये एट डिफरेंस आया, एट का हम सीधा हाफ कर देंगे। हाफ करने के बाद ये आ जाएगा फोर।
देन उसके बाद में हम इसको स्क्वायर करेंगे। स्क्वायर करने के बाद ये आ जाएगा sixteen. This will the right answer of this question. It means ये इसका सीधा सीधा आंसर आ गया। बट अगर हम कन्वेंशनल मेथड से अगर हम जाते हैं तो ये काफ़ी लंबा मेथड पड़ेगा। सीधे हम मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करने के बाद ऐड करेंगे, ऐड करने के बाद हम ये देखेंगे कि कौन सा स्क्वायर होगा, कौन सा स्क्वायर नहीं होगा। इट मीन्स हम इस मेथड से, ये एक ट्रिक से हम बहुत अच्छे अच्छे बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे कर सकते हैं, बहुत ही कम टाइम में हम ऐसे क्वेश्चंस कर सकते हैं। ये एक शानदार ट्रिक है, इससे हम कितना भी टफ क्वेश्चन हो उसको बहुत ही ईजीली तरीके से हम इस क्वेश्चन को ऐसे को चमका सकते हैं, वो भी एक मिनट के अंदर। तो अगर आपको ऐसी ट्रिक्स आप यूज़ करेंगे तो आप अपने ऐसे क्वेश्चंस को बहुत जल्दी कर पाएंगे और चमका भी पाएंगे। और देखते रहिए हमारे साथ ऐसे ही यूज़फुल कॉन्सेप्ट्स कॉन्सेप्ट्स के लिए। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना भूलें ना, और ऐसे ऐसे ट्रिक्स के साथ हमारे साथ बने रहिए। Thank you so much.